Hello guys, welcome back. इस वीडियो में हम बात करेंगे TITAGARH Rail के बारे में। इसके Q1 के नंबर पब्लिश हो चुके हैं, देखते हैं इनके नंबर्स कैसे आए हैं। इसके लिए हम कंपनी की कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट को देखेंगे और जो सारे आपको नंबर्स यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं वो लैक्स में हैं। मैं इसको आपको करोड़्स में कन्वर्ट करके बता दूंगा। कंपनी के अगर लास्ट ईयर के रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन या टोटल इनकम के बारे में बात करें तो यहाँ पे कंपनी ने 440 करोड़ की इनकम को जनरेट किया था, जो कि इस क्वार्टर में 914 करोड़ हो गई है। मतलब बाय एंड बाय बेसिस पे आपको 100% से ज़्यादा का जंप देखने को मिला है इनके नंबर्स में। तो मतलब कुल मिला के वाई एंड बाई बेसिस पे नंबर काफ़ी बेहतरीन मान सकते हैं। अगर हम इसको लास्ट क्वार्टर से कंपेयर करें तो उस टाइम पे 981 करोड़ की एक तरह से टोटल इनकम थी। तो मतलब क्यू एन के बेसिस पे थोड़ा सा डिक्लाइन आपको देखने को मिला है इनके टोटल इनकम के अंदर, पर बाय ऑन बाय बेसिस पे काफ़ी अच्छे एक तरह से इनकम को इन्होंने जनरेट किया है। अगर कंपनी के एक्सपेंस को देखें तो एक्सपेंस लास्ट ईयर के सेम क्वार्टर में दो सौ बयासी करोड़ के थे, जो कि इस क्वार्टर में 842 करोड़ हो गए हैं। मतलब कुल मिला के सेल्स के नंबर्स तो इंक्रीज हुए हैं, तो एक्सपेंस भी इनका बढ़ा हुआ है। कंपनी का अगर सीधे नेट प्रॉफिट को देखें तो यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि कंपनी ने इस क्वार्टर में 617 करोड़ का प्रॉफिट को जनरेट किया है, जो कि लास्ट ईयर के सेम क्वार्टर में 6 करोड़ का माइनस में था। मतलब एक तरह का मैसिव जंप यहाँ पे देखने को मिला है वाई एन वाई बेसिस पे। नंबर काफ़ी बेहतरीन देखने को मिल रहे हैं कंपनी के। अगर हम इसको लास्ट क्वार्टर से कंपेयर करते हैं तो चार सौ बयासी करोड़ का एक तरह से नेट प्रॉफिट को जनरेट किया था। तो मतलब कुल मिला के वाई एन वाई बेसिस पे तो नंबर बहुत ही बेहतरीन है और क्यू एन के बेसिस पे भी आपको अच्छा खासा जंप देखने को मिला है। तो इस नंबर्स को हम काफ़ी पॉजिटिव मान सकते हैं और मंडे को हो सकता है इस स्टॉक में आपको अपसाइड रैली देखने को मिल सकती है। अगर कंपनी के हम ईपीएस को देखें तो ईपीएस लास्ट ईयर के सेम क्वार्टर में कंपनी का 1.96 हुआ करता था, जो कि बढ़कर 5.17 हो गया, मतलब 5 टाइम्स आपको देखने को मिल रहा है। तो मतलब ईपीएस में भी आपको अच्छा खासा ग्रोथ देखने को मिला है। तो यही थे TITAGARH Rail के Q1 के नंबर्स। अगर वीडियो अच्छा लगा इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।